तू प्रभाग प्रधानचारिय महदया शिक्षगन एवं मेरे प्रिय से पाथियो मेरा नाम काश्मन्द है मैं कक्षदूसरिया में अध्यन करता हूँ आज मैं आप लोगों के सामने एक कविता प्रस्तूत कहने जा रहा हूँ जिसका शिर्शक है तेसू राजा बीज बाजार और यह कविता कवि निरंकर देव सेवत द्वारा लिखी गई है तेसू राजा बीज बाजार खरे हुए ले रहे अनार इस अनार में कितने दाने इस अनार में कितने दाने कितने है कंभल में खाने फेर बला क्यों लगी बताने ते सूराजा बीज बाजार खरे हुए ले रहे अनार एक जूंड में भेरे कितनी एक पेर पर पत्ती जितनी एक पेर पर कितने पत्ते गोपी के घर लत्ते जितने ते सूराजा बीज बाजार खरे हुए ले रहे अनार ते सूराजा बीज बाजार खरे हुए ले रहे अनार ते सूराजा बीज बाजार खरे हुए ले रहे अनार बीस लाग ते इस अजार दाने वाला एक अनार ते सूराजा कहे पुकार लाओ मुझको दे दो चार ते सूराजा बीज बाजार खरे हुए ले रहे अनार निरंकर देव सेवक द्वारा रचीत कविता ते सूराजा बीज बाजार एक लोगीत पर आधारित कविता है इस कविता में ते सूराजा बाजार में अनार ले रहे हैं वे गुकांदार से प्रश्न करते हैं कि अनार में कितने दाने हैं तो उन्हें उत्तर मिलता है कि जितने कंबल में खाने हैं तब कंबल में कितने खाने हैं इसको फला भेर क्यों बताने लगी एक जूंड में उतनी पेरे होती है जितने की एक पेर पर पत्ते होते है अब टेशू राजा दुकानदार से प्रश्णों करते है की एक पेर पर कितने पत्ते होते है तो इसका उत्तर मिलता है की जितने गोपी के घर कप्रे गोपी के घर उतने ही कप्रे है जितने की कलकत्ते में कुट्ते है भो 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 निशकर्ष निकलता है की कूल बीस लाग तेईस अजार दाने वाला एक अनार टेशो राजा कहते है की मुझे भी चार अनार दे दो धन्यवाद